महराज गंज में यह नेपाल सीमा है और यह लोग भारत की तरफ से चीनी के बोरे इस पार से उस पार पहुँचा रहे हैं यानि की चीनी की तसकरी कर रहे हैं जो लोग साइकिल से चीनी के बोरे ले जा रहे हैं दरसल ये तसकर नहीं है तसकर कोई और होगा जो किसी बड़ी गाड़ी में चीनीयों की बोरियां भरके ले आता है चूंकि उस पूरी गाड़ी को उस पार नहीं ले जा सकता क्योंकि सीमा सुरच्छावल के जवान चौक सी कर रहे होते हैं महराज गंज में ही करीब 84 किलो मीटर लंबी सीमा है भारत नेपाल की जो खुली हुई सीमा है अलाकि उसमें जगा जगा पर चेक पॉस्ट बने हुए हैं और उसके बाद सीमा सुरच्छावल के जवान पेट्रोलिंग भी करते हैं और सीमा छेत्रों में पुलिस की चौकियें भी हैं थानें भी हैं पुलिस भी चौकिसी भी करती है लेकिन इस तरह के तत्तों को रोकना कई बार पुलिस के लिए सीमा सुरच्छावल के जवानों के लिए भी काफी मुश्किल होता है क्योंकि 24 घंटे उनको वैसे तो निगरानी करनी होती है सीमा की लगे रहते हैं लेकिन कई बार उनकी आँखों में धूल जोक कर ये तसकर जो है ये काम कर जाते हैं और कई बार मिली भगत का भी अंदेशा होता है और मिली भगत के भी आरोप लगते रहते हैं कि मिली बगत से ये काम कर लिया जाता है लेकिन ये काम कहीं न कहीं पुलिस और सीमा सुरच्छावलों को चकमा दे कर किया जा रहा है क्योंकि ये एक पकडंडी के रास्ते ये लोग चीनी की बोरियों को साइकल पर लाद कर उस पार पहुंचा रहे हैं ये नेपाल की तरफ ले जा रहे हैं और इधर एक गाड़ी भर कर आती है चुकि गाड़ी जाएगी तो आवाज करेगी और वो पकड में आ जाएगी इसलिए उसको सीमा के किसी गाओं के पास खड़ा कर दिये देते हैं उसके बाद इन साइकल वालों को कुछ पैसे देके उनको बोरिया उनकी साकिल पर लातके उस पार पहुचा देते हैं फिर बताया जाता है को उस पार कोई गाड़ी खड़ी होती उसमें लातके फिर माल को ठिकाने लगा दिया जाता है तो ये पिछले दिनों का वीडियो है जो सीमा चेत्र पे वायरेल हुआ महाराज गंज में और काफी चर्चित रहा हलाकि बता जाता है को उसके बाद से चीनियों की तसकरी अब इस रास्ते से नहीं हो रही है जहां से यह हो रही थी लेकिन यह कोई नई बात नहीं है जब भी भारत जिन बस्तूओं पर निरियात पर रोक लगाता है तो इसकी तसकरी होने लगती है कई बार निरियात पर रोक नहीं होता है तब भी उसकी तसकरी होने लगती है वो वजह होता है उसके पीछे का मुनाफ़ा भारत में अगर उसका रेट कम है और नेपाल में जाके जादा मिल रहा होता है तो फिर उसकी तस पर प्रतिबंद लगा रखा है तो इसकी वज़ा से चीनी, गेहूं, आटा, पिट्रोल, डीजल की भी तसकरी होती है, खाद की तसकरी होती है, युरिया खाद वगेरा की भी तसकरी सीमा छेतरों पर होती रहती है और जहाँ पर जब दो देशों की खुली सीमा होती है, तो वहाँ पर इस तरह के तत्त जो है, सक्री हो जाते हैं, और ऐसे समानों की तसकरी अक्सर करते रहते हैं, और इसलिए जो है, ये निगरानी की जाती है, नेपाल से अक्सर जो है, कई देशों की मटर आती है, तसकरी के माध्यम से और कई बार पकड़ी भी जाती है हरी मटर हरी मटर को तसकर कर ले आते हैं और वो तो उसका बहुत बड़ा नेटवर्क है और उसके पीछे कई बार जो है नसीले पदार्थों की तसकरी हो जाती है और कई बार हथियारों की भी तसकरी हो जाती है मतलब गलत तरीके के गदविधिया भी हो जाती है इसमें जैसे चीनी इस पार से उस पार जा रही है तो केवल चीनी जा रही है कई बार होता है कि इसकी आर में कई और चीजे गलत चीजे देश विरोधी चीजे चली जाती है जो कि काफी हानकारक होता है जो चली भी जाती है और उधर से इधर आ भी जाती है तो एक बड़ी चुनोती भी होती है सीमा पे इस तरह की चीजों को रोकना थाकि चीजे देश के खिलाफ ना जाएं इसलिए वहाँ पर सक्रीता रहती है तो नेपाल में इसमें ज़्यादा तर चीनी, गेहूं, खाद वगेरा की तसकरी हो रही है जो भारत की तरफ से नेपाल को पहुँचाई जा रही है क्योंकि भारत ने इसी साल इन चीजों पे जो है, निरिय आद पे रोक लगा दी है और यह सब चीजे नेपाल को दी जाती हैं लेकिन एक परमिट के आधार पे नेपाल से इसकी मांग की जाती है हमें इतनी चीज़े चाहिए और वो चीज़े तब नेपाल को दी जाती हैं कि जब भारत सरकार इस समझ लेती है कि हां इसको देने से उसके अपने देश में कोई नुक्सान नहीं हो गया नी कूई कीमते नहीं बढ़ेगी और आम जनता को इसको सुधनी हो गी मांगाई नीवड़ेगी यहां पे और यहां पे उस चीज की खिलत नहीं होगी तो उन चीजों को फिर उस मात्रा में दे दिया जाता है हमूमन होता क्या कि जितनी मांग नेपाल की तरफ से आती है तो उतनी उसको चीजे मिल नहीं पाती है परियापत मात्रह में तो इस तरह वहां नेपाल में मांग ज्यादा हो जाती है आप उड़ी कम हो जाती है तो उस ज्यादा मांग की आप उड़ती जो है यह तसकर लोग अकसर करते हैं जो इस पार से उस पार माल पहुचात और इसी में ये अपनी कमाई भी करते हैं